सब में पहले तो मेरा जन्म में अपने भारत देश का एक सेंटर है नाकपूर जासे चार दिशा में चार घोड़े दाउड़े तो वहां एक छोटी से एरिया है गड़ी गुदाम मोननगर नाकपूर वहां मेरा जन्म हुआ वहां से मेरी जरनी स्टाइट होई तो सेविन तक मेरे पपने को घर से भार निकलने देते आठ बजय के बाद साघ बजय कहना काई चलो सीधा सीधा प्लब सीधा मतलब सोजा बोले भारने निकलने देते खेलने के लिए भी मना करते थे पहले तो मेरे पप्पा ने को पहले बहुत मारते एक मेरे को लास्ट मेरे पपा की मारे आदे की मेरे को पपा ने बोले थे की बेटा आज नहीं जाना खेलने तो मैं उतना मना करने के बाद भी मै गाया, खेलकर आया, सामको 7 बजे मेरा पपा ने नई चपल से में को मारे, बाटा की नई चपल दे, आज भी में को दीने आ दे, जब उसके बाद मेरा सेलेक्शिय होना मेरा पेपर में नाम हो माया, हैने हेडलाइन आई तो अंकुछ गेडा में गोल मारा ये वो, तो उसके ब आज आ ता उसमें मेरा एड्मिशन हुए, कॉलिज में एक वर्मा सर करके है, उन्होंने मेरा एड्मिशन करा के दिया, और ऐसा हो गया कि मेरा गेम अच्छा था, सार को गेम पसंद आया, मेरा कॉलिज में बहुत सारी चीज खेलने लग गया, उसके बाद में पुलिस भरती है, भारवी पास करना है, और में को पुलिस में लगना है, पुलिस में लगना है, इसलिए है कि मेरे, शिरिफ में को इतना पता था, कि अपने घर में तो पैसा है नहीं, एक पुलिस की चैसी नौकरी है, जिस में पैसा नहीं लगता, आभी लगता हूँगा तो नहीं पता, सम्टरों कि जुन का ऐसा है कि वो ऐक चीड बोलतें ना कि praising किसमत बोलते तो में यह किस्मत ही देखो मैं को film industry सी कुछ तालुगार दिनी थी शूसे यह नहीं को एक तो महने दुछ झाल देखता था यहा जने में शाहराट ऩूद lleva और जब मेरे पास जब ऑडिशन के लिए थे तो कैसा हुआ मैं गनपती विशर्जन थी एक सीन ऐसा था ग्यारा बज़े मैं डांस कर रहा था मेरे बड़े बड़े बाल थे नकली वीक जैसे मलिंगा के रहते ना पर वो भूत जब बोलते ना सहितान कैसे रहते तो मैंने लग उनके साथ एक मैडम थी शरीता थाई तो वीडियो डियो लेने लगे फिर वो लेकर थोड़ा दूर रोट के उस पार वो खड़े हो गए तो मैंने खुद गया मैं सर को बुछन की सर के मां जान सकता कि मेरी फोटो क्यो लिए तो बोले हमें शॉट फिम बना रहे बोले तो आप ओडिशन दे सकते क्या मैं बोले हाँ देदू में ओडिशन देने में क्या है तो बोले कल मिलो ग्यारा बजे करेक्ट ग्यारा बजे सर ने फोन के दादा ने कि हम लोग इधर इधर आ गए बोले फिर मैं उदर आया तैयार उदर हो कि मैंको सर ने पूछे क्या करते हो तो मैंने दाधा को पहले क्लियर क्लियर कर दिया कि मैंने को ना फिल्म देखता ना कुछ देखता पर मैंको एक ही डायलोग आदे बोला बोले कुन सा मुला रिष्टों में तो हम तुम्हारे बाप लगते नाम है सहीन सा और वो हो गया में को एक्टिंग करने लगाए फिर तो बोले एक सिच्वेशन रखता हो बोले तिरे सामने मैं बोला ठीक है कुछ भी कर उसको गाली दे मावण की गाली कुछ भी आना है क्योंकि अंदर मैं इस्पूर्स के सर ने बुला है अब फिर मैं सोच आइसा सहर भूशन दादर मुच एक्टिंग करने लगे तो मैंने सहर को इतना ऐसी दिया बहुत सारी बाते बुला तो वो डादा को पसंद आ जान्ट फोटो क्लिक करें और शायद अन्नों को भेज दिये कि डोन भेटला तो मेरी सीन होते थे सब सीन कर ले तें मैं नहीं झाता था में अपने आपकोुच गालिए देता था कि सब कर ले है कर ले तो क्यू नहीं कर रहा गोग घबकी तुमे को थोड़ी होती थी तकलिप पर मेरी जुढ स्यूट होने के आखरी मैं वो डराओ सार की में एक वालिटी यह पसंद आई कि कभी डाटे नहीं उन्होंने उनको सिखाए कि ए चीज करना पहले सीन में को कैमरा जब में को सर जब आवास दे दें कि मैं तो आवास दूगा तो उपपा जाना पहले सीन में तो मेरे जो एप से ना ऐसी हिल रहेता है की कुकि मैं परा पशीना पशीना के कभी कैमेरे के साम छोटे कैमरे में डरता था यह प्र leurतम से बड़ा तो jó इत्ता बड़ा कैमरा जो कभी देखन नि कभी संनी कि उसको सार ने बोले सीर स Macht equipment में गब्रमida मुमिनपूरा में सीन था मुला सर ने बोले बस मैं तो आवाज दूँगा उपपर आना तो जो बुलना रहेंगा गाली देने रहेंगा दे देने हुआ और पाइले टेक हो गया सब लोगने ताली बढ़ गया मेरा कॉंपिडेंस बढ़ गया उसके बाद मैं कैमरी से डरना बं सर पूरा सेड़ घुम के आए बच्चन सर के दाथ पूरा सेड़ घुम के आए सबको इसा रहता है कि मिलना चेर मैं डरावा था तो सर ने आके सिरी बोले डॉन का मैं युको डॉन से मिलने और उस तेम में को जो भादी फील हुआ ना कि डॉन सार ने डारेक डॉन का आए पाता है तो एक वो डॉन और एक में डॉन हाथ मिला अनके पायर पॉड़ा कले मिला बहुत खोशी हुए तो सब में पले नागरेश सर को मैं थेंकी बोलूँगा कि जिनके वज़े से मैं आज यहां बैट हो दो-तिन दिन पहले सर का मैं को मैंसे जाए कि स्क्रीन शॉट आया बहुजे वाट्सप में की डेश डेवियू में तेरा नाम आया तो मैंने सर को थेंकी सो मच लिखके भेजा फिर वहां से दूसरे दिन में को सर का फोन आया कि तेको मुंबई आना पड़ेंगा मैं को खुश हुए नहीं अंदर से इतने दिन बात की रेट कार्पेट होता है बोले कि एक्टर लोग आते है उदर जाके फोटो निकालना पड़ता बैनरों के सामने तो थोड़ा अलगी लग रहा था में कभी हुआ नहीं और जब वा गया में को बोले सर आजा बोले इधर रेट कार्पेट पर तो पुरे कैमरे भका भक तो अलगी फिल वहां बहुत भारी फिल फिर वहां से अंदर गुसे बहुत सारे एक्टर लोग गए फिर जब फिल्म पर का फंक्शन चाले हो उसके बाद मेरा जब बैस डेब्यू मेल का आया पहले फीमेल आया फिर मेल आया सब लोंग ऐसी बढ़े थे में को जैसा नाम आ भाता है न क्योंकि इस फिल्म में रहें कि नाम आना भी बग बड़ी बाते कि लोगों ने तेरा इसको शले कि या फिर वाजा कि मेरा नाम सही में आ गया व कैना साही में है तो मैंस्टेश पर गया निया तो मैंने श्यक्यूंकि बोला और सलमान सलमान खान सार लोग लोगों के उनको देखने को बहुत फैन है लोग मैं भी उनका फैन हूं उनके साथ उनके हाथ मिलाने का मौका मिला और क्या चाहिए और फिल्म फिल्म जब मैं को मिला तो मेरी इसी हाड़विट ने मन भराया कि पहली फिल्म है जो हिंदी फिल्म सर की नागरत सर की फिल्म और मन आया एक्टर ना मैं सीख कर आया कुछ कर लिए और फिल्म फिल्म फियर अवरड मिला भात बड़ी बात और एक चीजी अच्चु कि हमारा मयाधि वची समाज कई को लड़का हूँ कि हमारे समाज में पहला यसा लड़का है जो फिल्म एक एक्टर बना और फिल्म फेर मिला उसको और दोस्तों में बहुत सारे जिसने मेरी बहुत सारी हेल्प किये मैं सभी को थेंक्यू बोलना चाहूंगा जैसी अब पबलिक पबलिक को भी थेंक्यू बोलना चाहूंगा उन दर भी बोलना चाहूंगा कि आटपट टीम अपने साउंड दादा अभिनास दादा को मैंने थेंक्यू नहीं बोला था उस ताइम सुधाकर सार जून टीम को भी थेंक्यू बोलने चाहूंगा बस